हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से physics gyaan mukesh nayak चैनल पे। आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत सारे बच्चे अभी भी प्रेशर में है कि इस साल क्या मेरी grouping नहीं आएगी। एक बच्चे का अभी अभी कॉल आ गया, इसीलिए मैंने भी डिसीजन ले लिया कि वीडियो बनाया जाए तो अच्छा रहेगा, क्योंकि कॉल रिसीव करना पॉसिबल नहीं हो रहा। तो चलिए, आपके लिए क्या खुश खबर है, इस साल grouping का Tension खत्म होने वाला है बच्चों। सर कैसे, चलिए कर दे एक्सप्लेन अच्छी तरह से। देखो बच्चों, जैसे किसी का पीसीएम है, पीसीएम है या किसी का पीसीबी भी हो सकता है, physics chemistry math, physics chemistry biology. Okay, actual में अगर आप ओपन में हो या कोई ओबीसी है ना, ओबीसी या सी या टी है ना, वीजेएनटी, बहुत सारे कैटेगरी, वीजेटी, एबीसी, जो बहुत सारे होते हैं, अब मैं भी एसबीसी, बहुत सारे कैटेगरीज होते हैं, ठीक है। तो ओपन के लिए पीसीएम में आपको 135 नंबर चाहिए, 135, 135, और अगर आप कैटेगरी में तो 120। सेम यहां पे भी है, 135 हो या 120 हो। लेकिन ध्यान रखें बच्चों, अगर आप लोगों को बच्चों इसमें 134 भी रहा तो भी आपका ग्रुप का क्राइटेरिया कंप्लीट है। ओके, अगर यहां पे 120 के जगह पे 119 भी नंबर रहे तो भी आपका ग्रुप का क्राइटेरिया कंप्लीट है। चलिए ये तो होगी बात, लेकिन सर आपने लिखा है थंबनेल में, क्या थंबनेल या बेल क्लिक कर रहे हो कि क्या कर रहे हो सर, समझ नहीं आ रहा है। नहीं बच्चों, मैं बता देता हूं, सिंपल से आइडिया। बच्चों को लगता है कि सर मैंने बहुत कम लिखा है, मुझे नंबर ही नहीं आएंगे। मैं बता देता हूं, जैसे कि पीसीबी ग्रुप है, एग्जाम्पल दो तीन चीजें। नंबर वन, एक नंबर कम रहा तो एक फायदा है। नंबर दो चीज क्या, ध्यान से देखिएगा, आप लोगों को यहां पे physics, chemistry, maths, sir physics का बहुत अच्छा पेपर गया, कितने आए गए? भाई ने कहा मुझे 50 आएंगे। मैंने बोला बहुत बढ़िया भाई। सर लेकिन मेरे chemistry में 35 ही आएंगे। अच्छी बात है भाई, कोई Tension मत ले तू, क्यों Tension ले रहा है, है ना। और यहां पे मुझे Maths में भी जो नंबर्स है मेरे वो भी बहुत कम है, 35 ही है। कितना हो रहा है भाई? जीरो, ठीक है ना। ये हो गए 6 और 6 120 हो गया खत्म। तो कौन से सब्जेक्ट में कितना है इससे मतलब नहीं है, ठीक है। पीसीएम में जैसे कि physics में बहुत अच्छे, chemistry में बहुत अच्छे, देखो ये 70 बराबर है ना 120, ठीक है। तो 120 ये जो है ये नंबर आना चाहिए, कैसे भी करो। हो सकता है कि सर Maths में मेरा अच्छा है, यहां 35 है, यहां 35, कोई Tension नहीं भाई, 120 एडिशन आना चाहिए, ठीक है भाई। ये भी नहीं आया तो कोई ऑप्शंस और बताओ सर, और भी बताऊंगा। आपका पीसीएम ग्रुप है, आपको यहां पे आगे ये कंपलसरी है 35 और यहां 35 है। मुझे पता है जैसे किसी का बायोलॉजी होता है तो chemistry के इंस्टेंट पे, chemistry अगर आपका सब्जेक्ट है लेकिन उसको लेफ्ट कर सकते हैं, बायोलॉजी था आपका और बायोलॉजी में 50 आ गए सर बायोलॉजी में, तो chemistry की जगह पे बायोलॉजी, भले आपका पीसीएम ग्रुप हो, पीसीएम ग्रुप हो, बट तो भी आप बायोलॉजी इंक्लूड करके 120 नंबर ला सकते। क्या आपको बात समझ में आ रही है? मतलब chemistry के इंस्टेंट पे बायोलॉजी पकड़ सकते हैं। अगर आपका इलेक्ट्रॉनिक्स हो, भाई इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत बड़ा सब्जेक्ट है पता है, और सबको हल्के भाई प्रैक्टिकल के मार्क्स सौ के सौ मिलते हैं यार, मैंने देखा है सौ आउट ऑफ सौ, तो सौ को डिवाइड बाय करो तो भी पचास आ रहे, मतलब थ्योरी का एक भी क्वेश्चन नहीं लिखा ना आपने तो भी पचास नंबर आते भाई, और क्या चाहिए? क्यों बोल रहा हूं मालूम है ना, Tension खत्म हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? कमेंट में बता देना हाँ अच्छी तरह से। मतलब ऑप्शन इतने बड़े हैं भाई कि दुनिया की कोई ताकत ही ना रोक पाए आपको। हाँ आपने पेपर ही नहीं लिखा, आप पेपर में एब्सेंट है तो mukesh sir नहीं बचा सकते ना, Tension कम कर सकते। Tension कब खत्म होगी? खाली एग्जाम को अटेम्प्ट करना है बस। देखो यार इसमें से भी क्या क्या बोला मैंने, थर्टी मार्क देखो, आपको पता है थर्टी प्रैक्टिकल है ना, बायोलॉजी खत्म, बायोलॉजी रहता है थर्टी, समझ में आ रहा है। और अगर आपका कोई सब्जेक्ट है फिशरी साइंस जो भी है समझो इसके लिए, या कोई इलेक्ट्रॉनिक्स, फिशरी साइंस नहीं होता पीसीएम ग्रुप के लिए, समझो एक एग्जांपल बोल रहा हूं मैं आपको, समझो फॉर एग्जांपल आपका इलेक्ट्रॉनिक्स रहता है या कंप्यूटर साइंस है, सीएस है बेटा, इसमें फिफ्टी तो प्रैक्टिकल के ही मार्क है, मन से दस मार्क लेना था ओनली, बस दस मार्क मन से। देखो ना यहां पांच ऐड करो, यहां पांच, प्रैक्टिकल तो पचास है। <laughs> आपको प्रैक्टिकल वाले ग्रुप का क्राइटेरिया खत्म करना है। कंप्यूटर साइंस है ना, जो भी आपका IT गिटी जो भी सब्जेक्ट है, मतलब आप समझ सकते हो भाई इतनी हल्की चीजें किसी का भी ग्रुप क्राइटेरिया आ सकता। नंबर वन, आपको एक नंबर कम रहा तो चलेगा, 135 तो 134 चलता है, 120 में से 119 मार्क चलते हैं। दूसरी बात, chemistry के इंस्टेंट पे अदर सब्जेक्ट ले सकते हो, समझे क्या? अब यहां पे तो प्रैक्टिकल के ही नंबर इतने हैं, इसमें देखो 120 में से नंबर कितने हैं, चलो गिनते, तीस और तीस साठ, ये बीस अस्सी, अस्सी नंबर प्रैक्टिकल के भैया, चालीस नंबर ओनली, चालीस नंबर आपको आपके मन से लेने थे। और वो एमसीक्यूज और वीएसए वेरी शॉर्ट आंसर आपको पका, पता होगा, अठारह अठारह मार्क के होते हैं, physics में अठारह, chemistry में अठारह, छत्तीस, भाई maths में, अरे क्या बोलना यार, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं लगता है कि कोई बच्चे का तो भी ग्रुप का क्राइटेरिया ना आ जाए। तो पीसीएम हो या पीसीबी, सेम कंडीशन से भाई chemistry की जगह पे अदर सब्जेक्ट पकड़ सकते हो। तो सबसे मेन आप लोगों को मुझे लगता है, और कोई भी एक बात ध्यान रखना, एग्जामिनर जो हम लोग पेपर चेक करते हैं, मैं खुद एग्जामिनर हूं, किसी बच्चे का ग्रुप का क्राइटेरिया कैसे आ सकता है, इसलिए भी कोशिश की जाती है। मतलब थोड़ा आपने डायग्राम लिखी, थोड़ी बार बराबर है तो आधा मार्क ऐसे देते, सस्पेंस करके बच्चों का लॉस ना हो जाए। बी सेक्शन में आधा मार्क मिला तो इसका एक मार्क हो जाता है, सी सेक्शन में आधा मार्क मिला इसका एक मार्क होता है, डी सेक्शन में आधा मार्क मिला, अरे भाई ऐसे तीन चार मार्क तो एग्जामिनर भी खुद दया करता है भाई। अगर आपने कुछ है ना थोड़ा सा लगभग लगभग कुछ मैचिंग वाली चीजें लिखते हो, जैसे डायग्राम हो, डायग्राम लिखा चलो भाई आधा मार्क दे दो, यूनिट लिखा आधा मार्क दे दो भाई, तो दया की जाती यार, आप Tension मत लो। हाँ अगर आपने पेपर ही एम्प्टी छोड़ा लिखा ही नहीं तो मैं उसकी गारंटी नहीं ले सकता हूं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो हर बच्चे तक महाराष्ट्र के पहुंचना बहुत जरूरी है। और जो भी बच्चे हमारे साथ सीईटी की तैयारी कर रहे हैं, भाई फोड़ना है सीईटी, अभी बोल रहा हूं, फिर सीओपी हो, वीजेटीआई हो, आईसीटी हो, पीआईसीटी हो, वालचंद कॉलेज हो, एचजीजीएस कॉलेज हो सकता है, के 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 वाघ कॉलेज हो सकता है, है ना, कमिंग्स कॉलेज है गर्ल्स के लिए, PVG, PCC, Pimpri Chinchwad college of engineering हो सकता है। सभी कॉलेज को फोड़ना है हम लोगों को, तो ध्यान रखना कौन से बैच में आओगे, टॉपर प्लस बैच में, इसी में। या आप लोग एक काम कर सकते हो, W W W W dot P G M N dot live इस वेबसाइट पे जाके भी भाई इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। भाई ये बैच लेने का फायदा क्या मालूम है, फिलहाल में सौ रुपए का कूपन कोड है भाई, फिर तो ये तो मिल रही है इतने में सर। दूसरी बात बोलो, अरे भाई और भी अपॉर्चुनिटी है, नौ सौ रुपए का आपको CRASH COURSE फ्री दिया जा रहा है। ओए भाई और क्या चाहिए सर, खाली बस दो सौ रुपए एक्स्ट्रा भर के हम लोग ये बैच लिए तो बहुत बड़ा फायदा होगा। हाँ जी बिल्कुल होगा। अगर फोड़ना चाहते हो ना भाई इस बैच में जल्दी आना, क्योंकि एडमिशन क्लोज होने वाला है, ठीक है। अगर कुछ बच्चे नहीं चाहते कि नहीं जी मुझे CRASH COURSE में ही आना है, आ जाओ भाई यहां आ जाओ एट डबल नाइन में, लेकिन मेरा suggestion heavily topper plus batch ही होगा। तो उम्मीद करते हैं कि धमाकेदार लाइव सेशन में आना है और हमारे साथ धमाका कर करके आपका जो भी ड्रीम है उस ड्रीम को हासिल करना है। तब तक जय हिंद जय भारत, मिलते हैं लाइव सेशन में, बाय बाय।